और पूरे देश को राष्टवाद का परजी सर्टिफिकेट बांधने वाले किसी भी बात पर आपको राष्टवाद का सर्टिफिकेट ठामने वालों का असली चाल चरित्र और चहरा अभी आपने देखा है यह लोग पूछते हैं टुकुडे टुकुडे गैंग भारतिये जनता पार्टी से जादा देश द्रोही और भारतिये जनता पार्टी से जादा बड़ा टुकुडे टुकुडे गैंग इस देश में कोई नहीं है यह हैं इनका असली चाल चरितर और चहरा भारत की भूभागिया खंडता और हमारी संप्रभुता के साथ किसी भी तरह का खिलवार बरदाश्ट नहीं है आज एक से डेड़ बजे के बीच में भाजपा की फेक न्यूस फैक्टरी ने भारतिय जन्ता पार्टी के ओफिशल अधिकरत हैंडिल ने एक विडियो ट्वीट किया प्रधानमंत्री मोदी को विश्वगुरू बनाता हुआ यह अनिमेशन विडियो एक से डेड़ बजे के बीच में ट्वीट हुआ और उस विडियो में जैसा कि आपने विडियो में देखा और हम साजा भी करेंगे उस विडियो में भारत की जमीन का हिस्सा पाकिस्तान और चीन में दिखाया गया है यह अतिश योक्ती नहीं है हमारी सरजमीं का हिस्सा हमारी भूबा किये अखंडता पर इतना भद्दा मजाख भारतीय जनता पार्टी के उफिशल हैंडल से उनके उफिशल प्रवक्ताओं से उनके मंत्रियों से उनकी fake news factory के head से हुआ है हमारी जमीन का हिस्सा चीन और पाकिस्तान के हिस्से में दिखाया गया है जब आक्रोश हुआ जब लोगों बोला शुरू किया कि अरे इसमें तो भारत का हिस्सा पाकिस्तान और चीन की सर्जमी में दिखा दिया गया है तो टूीट करकर वीडियो भागने लगे पहले fake news factory के head ने tweet किया फिर भारती जनता पार्टी के official handle ने tweet किया लेकिन एक लंबी फेरिस्त उन लुगों की अभी भी है जिनके handles पर जिनके facebook पर जिनके तमाम social media platforms पर आपको ये video अभी भी मिल जाएगा जिस video में भारत की सरहद کو कम दिखाया गया है हमारी जमीन को पाकिस्तान और चीन का हिस्सा दिखाने का दुस्साहस और दृष्टता भारती जन्ता पार्टी ने की है तो मुझे तो नहीं लगता कि ये गलती है मुझे लगता है ये गुना है यह सिर्फ गुना इसलिए नहीं है क्योंकि आपने भारत की संप्रबुता पर सवाल उठा दिया भारत की संप्रबुता के साथ खिलवार किया यह गुना इसलिए भी है क्योंकि इसी सरकार की 2016 में लाई जियो स्पेशल इन्फरमेशन रेगूलेशन बिल के अनुसार कोई भी सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म कोई भी सोशल मीडिया एजनसी कोई भी अगर हमारे नक्षे के साथ खिलवार करता है तो उसके उपर सो करोड का फाइन और साथ साल की होती है अब भारतिये जनता पार्टी में जेल कौन जाएगा कि वेड़ास दबक स्टॉप जिम्मेदारी किसकी है प्रधान मंतरी फ्रांस में कसीदे पढ़ रहे हैं आई टी सेल चरण चुम्बक बनी हुई है और भारत की अखंडता और भूभागिये संप्रभुता के यह आपका असली चाल चरित रो चहरा है यह इस्जत है और असलियत यह है कि यह आपकी मन्शा है आप यही करना चाहते हैं और यही कर रहे हैं इस देश को खंडित कर रहे हैं इस देश के टुकड़े कर रहे हैं और उन टुक्रों को पाकिस्तान और चीन का दिखाने का दु क्योंकि उनके उपर वीडियो बनाया गया था उनकी पार्टी ने इसको प्लाटफॉर्म पर शेर किया और भारतिये जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड़्डा को इस देश से हाथ जोड़कर माफी मांगनी चाहिए इस प्लाटफॉर्म से हम ये उम्मीद करते हैं ये करते हैं ये मांग करते हैं कि इस गुना की सजा भारतिये जनता पार्टी में जिससे गलती हुई है उसको जरूर मिले लेकिन उससे पहले थोड़ी सीरियसनेस दिखाई जाए कि कैसे ये इतना बड़ा गुना हो गया दो हिससे एक पाकिस्तान को आपने दे दिया एक आपने ऐसे हम जीते जी खिलवार नहीं होने देंगे और एक बात आपको और दिखा देते हूं ये भारत का वो नकशा जिसको हम सब देखते हैं ये है भारत का वो नकशा जो हम्त पाकिस्तान और क्या चीन हमारे बगल में हो लेकिन इस भारत के नक्षे को हम अपने दिल में बसा कर घुमते हैं और ये भारत का नक्षा भारती जंता पार्टी बनाती है जहां पाक और चीन को हमारे हिस्से दिखा दिये जाते हैं यह संप्रबुता और यह संप्रबुता के साथ और भुबा के अखंडता के साथ खिलव I will very briefly make a statement in English on this. Between 1 to 1.30, the BJP, the Bharatiya Janata Party, its Stroll Army, its Fake News Factory, its leaders, who are very eager to hand over certificates of nationalism to people, tweeted a video. It was about making Mr. Modi the Vishwaguru. And in that video, ironically, this is what they have put out. Parts of India are shown with Pakistan and China. And if this is not an attack on our territorial integrity and our sovereignty, then I wonder what is. And this exposes the Bharatiya Janata Party. This tells you what they are made of, what their real motives are. This also tells you the lack of respect they have for our sovereignty and for our territorial integrity. And this also tells you who the real tukude-tukude gang in this country is. And it is none other than the Bharatiya Janata Party. After these videos were put out by the BJP's Fake News Factory, its ministers, its leaders, its spokespersons, and the official handle of the Bharatiya Janata Party, people started reacting to it. People questioned how parts of India, territorial parts of India, integral parts of India were shown with Pakistan and China. And in no time, they deleted the video. But because you deleted the video and ran away doesn't mean we will not raise the questions that should be raised. And question number one is, how dare you do what you did? Because this is the map of India that we uphold. This is the map of India that we respect. This is the map of India for which we have made supreme sacrifices. And no force on earth can make us believe that anybody can make a mistake like this. No force on earth whatsoever. But that's what the BJP has done. And in fact, according to a law that the BJP itself brought in Parliament, which is the Geospatial Information Regulation Bill 2016, according to provisions of this, a hundred crore rupee in fine and seven years in jail for anybody who depicts the map of India incorrectly. So who's going to take the burden for this? Who in the BJP is responsible for this? Where does the buck stop? And which is why from this platform we demand that the Prime Minister and the BJP President should with folded hands first ask for apology before every Indian. Because we will not tolerate this depiction of India. We will not tolerate that in broad daylight you can distort the map of India and get away with it. We will not tolerate that territories that belong to India are shown as territories in Pakistan and China. We will not tolerate that. We seek accountability. And most of all, we seek an apology from no less than the Prime Minister and the BJP President. We'll first take questions on this, please. Actually, only questions on this, please. We'll use them with the video and the map, please. Please do this with the map. Yes, we will use them with the map. We will use the map. You will use the map together. Okay, question the question. इस देश में कानून है उस कानून के अंतरगत भारत का नक्षा एक ही तरह से डिपिट हो चुका है हो सकता है अगर उस नक्षे के साथ खिलवार किया गया है और सत्ता रूर दल ने खिलवार किया है तो सबसे पहले तो नैतिकता और मर्यादा यह कहती है कि प्रधान मंत्री औ भाजपा के अध्यक्ष हाथ जोड़कर इस देश के लोगों से इस देश के आवाम से माफी मांगें सबसे पहले तो हम यह कहते हैं डिलीट करके आप भाग गए उससे काम नहीं चलेगा और एक कानून है उस कानून का उलंगन हुआ है इस देश में कानून को चलाने का काम भी सरकार का होता है क्या आपने सक्ता रूर दल के खिलाफ सरकार कदम उठाएगी उठाना चाहिए आप सबका बहुत धन्यवाद ये करजन प्रेस कान्फरेंस थी शॉर्ट नोटिस पे आपको बुलाया उसके लिए एक शमा चाहते हैं लेकिन ये बहुत एहम मुद्दा है ये भारत की भुभागिया खंडता और हमारी संप्रभुता को लेकर है और इस पर किसी भी तरे का क कोई खिलवार कत्ता ही बरदाश्ट नहीं है खासता और से कॉंग्रेस पार्टी जिसने कुर्बानी दिया हम इस पर चुप नहीं बैठ सकते हैं धन्यवाद